नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल study 4 win में। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट व्यक्तित्व को। जी हाँ, हम बात करेंगे इस वीडियो में Thorndike के बारे में। मनोविज्ञान में आप जानते हैं Thorndaike का कितना विशेष महत्व है और मनोविज्ञान में जो सिद्धांत दिए गए हैं उन सिद्धांतों को देने में भी Thorndike जी का एक विशेष योगदान रहा है। तो इनसे बनने वाले क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा जो आपके एग्ज़ाम्स होते हैं उनमें पूछे जाते हैं और Thorndike एक ऐसे व्यक्तित्व के अंतर्गत आते हैं जिससे एक ना एक क्वेश्चन आपके हर एग्ज़ाम में आता ही है। तो आज मैं यहाँ पर आपके लिए Thorndike से रिलेटेड ऐसे 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आई हूँ जो Thorndike के ऊपर बनते हैं, यानी कि इनसे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस बन सकते हैं उनको आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। तो चलिए जल्दी से इस टॉपिक को हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन अगर यहाँ पर जो बनता है वो सबसे पहला क्वेश्चन आपका यही बनता है कि आखिर Thorndike कहाँ के निवासी थे। अगर उनके निवासी की बात की जाए कि वो कहाँ निवास करते थे, कहाँ के रहने वाले थे, तो आपका सबसे पहला क्वेश्चन तो यही बन जाता है कि वो अमेरिका के निवासी थे। फिर अगर Thorndike से रिलेटेड नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बनेगा, Thorndike ने अपना प्रयोग किस पर किया? तो Thorndike ने अपना प्रयोग बिल्ली पर किया। Thorndike का सिद्धांत है, यानी Thorndike का जो सिद्धांत है वो किस नाम से जाना जाता है? तो वो जाना जाता है उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत, यानी स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी, जिसको हम एस आर थ्योरी के नाम से जानते हैं। उद्दीपक यानी कि स्टिमुलस, अनुक्रिया यानी कि रिस्पॉन्स एंड सिद्धांत यानी कि थ्योरी, एस आर थ्योरी। तो Thorndike का जो सिद्धांत है वो है उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यही बन जाता है कि Thorndike का सिद्धांत उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत अन्य किस नाम से, तो ये हो जाएगा आपका एस आर सिद्धांत। फिर है Thorndike का सिद्धांत, यानी कि इन नामों के अलावा और कौन सा नाम है, किसके अंतर्गत आता है, तो ये संबंधवाद के अंतर्गत आता है। इसीलिए हम Thorndike के सिद्धांत को संबंधवाद का सिद्धांत भी कहते हैं, क्योंकि इसमें स्टिमुलस एंड रिस्पॉन्स में रिलेशन बताया गया है कि आपका जो उद्दीपक है और उद्दीपक देने के पश्चात जो अनुक्रिया होती है इनमें संबंध होता है। इसीलिए ये किसके अंतर्गत आता है, ये संबंधवाद के अंतर्गत आता है। तो इसीलिए हम Thorndike के सिद्धांत को संबंधवाद का सिद्धांत भी कहते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इससे रिलेटेड अगला क्वेश्चन ये बन सकता है कि Thorndike के प्रयत्न एवं त्रुटि के सिद्धांत पर विशेष बल नहीं दिया गया।
किस पर नहीं दिया गया? तो Thorndike समझ पर नहीं दिया, यानी कि Thornडाइक ने जो प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत या प्रयत्न एवं त्रुटि का सिद्धांत या प्रयास एवं भूल का सिद्धांत, इतने नामों से भी इसको जाना जाता है। तो इन सिद्धांतों, जो इन्होंने सिद्धांत दिए, इन सिद्धांतों ने किस चीज़ पर विशेष बल नहीं दिया? तो Thornडाइक ने के जो ये सिद्धांत था प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, इसने समझ पर बल नहीं दिया। यानी कि ये सिद्धांत ये नहीं बताता कि बालक कुछ समझकर सीख सकता है। इनके अनुसार बालक प्रयत्न करता है, बार-बार प्रयत्न करता है, त्रुटि करता है और उसके बाद प्रयत्न कर, करते करते उसकी त्रुटियों की संख्या में कमी आती जाती है और एक समय ऐसा आ जाता है कि वो त्रुटि करना बंद कर देता है, यानी कि वो प्रयास करने से ही बार-बार सीखता है। तो समझ पर यहाँ पर बल नहीं दिया जाता है। तो एक क्वेश्चन आपका यहाँ से ये बन जाएगा। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, Thornडाइक के ने जो नियम दिए वो कौन से नियम थे? तो Thornडाइक ने, देखिए वैसे तो आपके Thornडाइक ने दो नियम दिए थे, ठीक है, जिसको हम जानते हैं प्रमुख नियम और गौण नियम, और इस पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, हमारे psychology की प्लेलिस्ट में ये वीडियो अवेलेबल है। Thornडाइक ने जो नियम दिए हुए हैं, प्रमुख नियम और गौण नियम, जिसमें प्रमुख नियम के अंतर्गत आपके तीन नियम आते हैं और गौण नियमों के अंतर्गत आपके पांच नियम आते हैं, और इसको मैंने पूरी तरीके से एक्सप्लेन किया, आप प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पर बात की जा रही है कि Thornडाइक ने प्रमुख रूप से कौन से नियम दिए हैं, तो Thornडाइक ने आपके जो प्रमुख नियम है उसके अंतर्गत जो तीन नियम आते हैं, जो कि है प्रभाव का नियम, अभ्यास का नियम और तत्परता का नियम, ये तीन नियम प्रमुख रूप से दिए हैं। तो Thornडाइक ने ये तीन नियम दिए हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, सीखने के उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत के मुख्य प्रतिपादक हैं, कौन है? Thornडाइक। यानी कि सीखने का जो आपका उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत है वो किसने दिया है? Thornडाइक ने दिया है। यहाँ पर मैंने प्रश्नों को उन प्रकार से लिया है जिन प्रकारों से ये परीक्षा में आपसे पूछे जा सकते हैं, क्योंकि ये आपको पता है कि हमेशा प्रश्न सीधे तरीके से नहीं पूछे जाते। कभी आपसे मनोवैज्ञानिक का नाम देके उसके सिद्धांत को पूछ लिया जाता है, कभी सिद्धांत का नाम देके उससे रिलेटेड मनोवैज्ञानिक के बारे में पूछ लिया जाता है, या जिस पशु पक्षी पर उसने ये प्रयोग किया है उसका नाम देकर भी आपसे बात पूछ ली जाती है, या फिर उसके अंतर्गत और डिटेल में भी पूछ लिया जाता है। उसके जैसे सिद्धांत के कई नाम हैं तो उन नामों से भी पूछ लिया जाता है कि इस सिद्धांत को अन्य किस नाम से जाना जाता है, या उस सिद्धांत का कोई दूसरा तीसरा चौथा नाम जो है उसको देकर पूछ लिया जाता है कि ये सिद्धांत किसने दिया। तो कई तरीके से ये प्रश्न बनते हैं, तो उनका समावेश करने की यहाँ पर मैंने कोशिश की है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बन रहा है, Thornडाइक द्वारा प्रतिपादित सीखने के मुख्य नियम हैं। कितने नियम हैं? तो मैंने बताया है कि सीखने के मुख्य तीन नियम हैं, और यदि गौण नियमों की बात की जाए तो आपके गौण नियम पांच हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सीखने के नियमों का प्रतिपादन किसने किया? तो सीखने के नियम किसने दिए हैं? सीखने के नियम Thornडाइक ने दिए हैं।
आगे बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, आर आर एवं आर एस संबंध दोनों विद्यमान हैं किसमें? ये है Thorndike के सिद्धांतों में, यानी कि आर आर और जो आपका आर एस संबंध है वो किसमें है? वो Thorndaike के सिद्धांतों में है। संबंधवाद के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो वो आपके Thorndaike हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी क्रिया को बार-बार दोहराने से उसका संबंध दृढ़ हो जाता है, ये Thorndaike के किस नियम पर आधारित है? तो ये आपके अभ्यास के नियम पर आधारित है, क्योंकि हम कहते हैं करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजान, रसरी यावत जाते सिल पर परत निशान। यानी कि जब इंसान बार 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 किसी चीज़ को दोहराता है, किसी क्रिया को करता है, तो उसका संबंध दृढ़ हो जाता है। ठीक उसी प्रकार जैसे पत्थर पर जब रस्सी घिसती जाती है और वो रस्सी पत्थर पर निशान बना देती है, ठीक उसी प्रकार व्यक्ति यदि कोई क्रिया बार बार करता है तो वो उसके दिमाग में क्या स्टेबल हो जाती है। तो इसी को हम कहते हैं अभ्यास का नियम, यानी प्रैक्टिस। और इसके थ्रू जैसे मैथ्स एक आपका बहुत ही टफ सब्जेक्ट है, तो मैथ जैसे जो भी सब्जेक्ट्स होते हैं इनको हम अभ्यास के नियम का पालन करके ही बहुत आसानी से सीख सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि मैथ्स में प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मान लीजिए आपने कोई फॉर्मूला याद कर लिया, तो अब उस फॉर्मूले को अपने दिमाग में बिठाने के लिए आपको उससे रिलेटेड क्वेश्चंस लगाने पड़ेंगे, आपको उन प्रश्नों का अभ्यास करना पड़ेगा, तब जाकर वो चीज़ आपके माइंड में स्टेबल होगी। तो क्रिया को बार-बार दोहराने से उसका संबंध सुदृढ़ हो जाता है। ये Thorndaike का कौन सा नियम हो जाएगा? अभ्यास का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बुद्धि का बहुकारक सिद्धांत किसने दिया है? तो ये भी दिया है आपके Thorndaike जी ने। मंद बुद्धि बालकों के लिए उपयोगी सिद्धांत कौन से हैं? तो वो हैं Thorndaike के सिद्धांत। यानी इन्होंने जो मुख्य नियम सीखने के बताए हैं, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम, तो ये सारे जो सिद्धांत हैं और साथ ही साथ आपके प्रमुख नियम, गौण नियम, उसके बाद बहुबुद्धि सिद्धांत, बहुकारक सिद्धांत, तो मतलब बहुकारक सिद्धांत आपका जो बुद्धि का बहुकारक सिद्धांत है, तो बहुकारक सिद्धांत आपका Thorndaike ने दिया। तो ये सारे सिद्धांत अगर आप बुद्धि के मिला दें या सीखने के मिला दें तो इन सब के द्वारा मंद बुद्धि बालक आसानी से सीख सकते हैं। तो ये सिद्धांत किसके हैं? ये सभी सिद्धांत Thorndaike के हैं। अगला है आपका एस आर थ्योरी के जन्मदाता कौन है? तो वो भी Thorndaike जी हैं। शिक्षा मनोविज्ञान के जनक कौन है? Thorndaike हैं। प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत किसने दिया है? तो वो आपका Thorndaike ने दिया है। प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत किसने दिया है? Thorndaike ने दिया है। ये इसी का दूसरा नाम है। कभी पूछ लिया जाता है प्रयास एवं त्रुटि के नाम से, कभी पूछ लिया जाता है प्रयत्न एवं भूल के सिद्धांत के नाम से। नेक्स्ट है आपका संयोजनवाद का सिद्धांत किसने दिया है? तो ये भी आपका Thorndaike जी ने दिया है। आगे बढ़ते हैं, अधिगम का बंध सिद्धांत किसने दिया? तो अधिगम का बंध सिद्धांत Thorndaike ने दिया है।
बहुखंड बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया है? Thornडाइक ने दिया है। बहुखंड का सिद्धांत किसने दिया है? Thornडाइक ने दिया है। सत्य तथा तथ्यों के दृष्टिकोण से उत्तम प्रक्रियाओं की शक्ति ही बुद्धि है, यह परिभाषा किसकी है? तो यह परिभाषा भी Thornडाइक जी की है। और इनसे बनने वाला एक अति महत्वपूर्ण और आज की वीडियो का अंतिम प्रश्न, आवृत्ति का सिद्धांत किसने दिया है? तो वो भी आपका Thornडाइक ने दिया है, क्योंकि दोहराने की बात बोली है इन्होंने और इन्होंने कहा है कि कोई भी चीज़ अभ्यास से आती है, तो इसीलिए जो इनका सिद्धांत है कि प्रयास एवं त्रुटि, यानी बार-बार आप प्रयास करेंगे तो बार-बार आपको वो चीज़ों की गलतियों की कमी होती चली जाएगी। तो यानी प्रयास करना यानी आवृत्ति करना, इसलिए इस सिद्धांत को आवृत्ति के सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। तो देखिए कितने सारे नामों से एक ही सिद्धांत को जाना जाता है और ये इस प्रकार से परीक्षा में भी पूछे जाते हैं। तो ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस थे, थे जो Thornडाइक से रिलेटेड थे और अक्सर परीक्षाओं में इसी तरीके से घुमा फिरा कर पूछ लिए जाते हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें, क्योंकि हमारे चैनल पर डेली तीन से चार वीडियोस अपलोड होते हैं। लाइव क्लास रोज़ शाम साढ़े सात बजे चलती है, जिसे आप ज़रूर ज्वाइन कीजिए क्योंकि वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में अपने एक और टॉपिक के साथ। अगर आप हमारे पीडीएफ्स लेना चाहते हैं, हमारे स्पेशल ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं, तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर यानी nine four nine six three six nine three five six इस नंबर पे कांटेक्ट करके आप हमारे स्पेशल ग्रुप से जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ हमारे स्पेशल नोट्स भी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।